नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूं आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। जी हाँ, 100 साल तक नहीं आएगा कभी भी Heart Attack, सिर्फ खाएं रोज ये तीन चीज़ें, आपको लाभ होते नजर आने लगेंगे। Heart Attack एक ऐसी खतरनाक बीमारी है जो दिल की धड़कनें बढ़ाने के साथ ही हार्ट को कमज़ोर बना देती है। Heart Attack को दिल का दौरा पड़ना भी कहा जाता है। इस बीमारी में दिल तक रक्त ले जाने वाली रक्त वाहिनियों में वसा के जमने से रक्त संचार में बाधा उत्पन्न होती है और रक्त रुक रुक कर दिल तक पहुंच पाता है। जब दिल पर रक्त का अधिक दबाव पड़ता है तो व्यक्ति Heart Attack का शिकार हो जाता है। आजकल अनियमित खान-पान के चलते कम उम्र के वयस्कों को Heart Attack आ जाता है, लेकिन Ayurved में कुछ ऐसी चीज़ों के बारे में बताया गया है जिनका नियमित रूप से सेवन करने पर भविष्य में कभी भी Heart Attack जैसी समस्या आपको नहीं सताएगी। तो आइए जानते हैं आज हम सभी इसी बारे में। केले का प्रतिदिन सेवन करने पर बैड कोलेस्ट्रॉल घटता है। केले में विटामिन बी सिक्स होता है जो हार्ट की सभी समस्याओं से छुटकारा दिलाता है। आंवला के Ayurved में बहुत से फायदे बताए गए हैं। आंवला में भरपूर मात्रा में विटामिन सी होता है जो रक्त की अशुद्धि को दूर करके रक्त को पतला बनाता है। आंवला का प्रतिदिन सेवन करने से हीमोग्लोबिन तेजी से बढ़ता है, साथ ही हार्ट ब्लॉकेज भी शीघ्र ही ठीक हो जाते हैं। इसीलिए ये बेहद ही कारगर औषधि के रूप में कार्यरत होता है। इसके लिए प्रतिदिन एक शलजम का सेवन करने पर खून की कमी और खून में मिली हुई अशुद्धियां शीघ्र ही दूर होती हैं, साथ ही हीमोग्लोबिन बढ़ता है। शलजम का सेवन करने से हार्ट ब्लॉकेज ठीक होती है। यह कमजोर हृदय के लिए लाभदायक होता है। नियमित रूप से सरसों के तेल में बनी हुई सब्जी का सेवन करने से हार्ट की कभी भी कोई समस्या नहीं होती है। यह हार्ट के लिए फायदेमंद रहता है। सरसों के तेल में कई पोषक तत्व होते हैं जो कई रोगों का निदान करते हैं। जी हाँ, ये बेहद ही कारगर औषधि के रूप में कार्य करता है हार्ट के लिए। करेले का सेवन करने से होने वाले हार्ट के सभी रोगों से छुटकारा मिल जाता है। करेला बैड कोलेस्ट्रॉल को दूर करता है और रक्त संचार को ठीक करता है। इसके साथ साथ डायबिटीज़ के लिए तो आप सभी जानते ही हैं कि ये बेहद ही कारगर औषधि के रूप में कार्य करता है। तो ये थी आज की जानकारी आप सभी के लिए। अगले एपिसोड में आप सभी के साथ जुड़ते हैं एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।